मध्य प्रदेश के झाबुआ में आज जनजाति सुरक्षा मंच ने कथित रूप से कुछ ईसाई संगठनों के खिलाफ मोर्चा खोल दिया। उनका आरोप है कि ये जनजाति बहुल क्षेत्र है और यहाँ पर ऐसे संगठन न सिर्फ धर्मांतरण को बढ़ावा दे रहे हैं, बल्कि बिना अनुमति के कई ऐसी गतिविधियों में संलिप्त हैं जो कि विधि के विरुद्ध है। देखिए रिपोर्ट। झाबुआ कलेक्ट्रेट परिसर में धरने पर बैठे ये कार्यकर्ता जनजाति सुरक्षा मंच के कार्यकर्ता हैं। इनका कहना है कि झाबुआ एक आदिवासी बहुल जिला है और इस जिले में कथित रूप से कुछ ईसाई संगठन ग्रामीण इलाकों में आदिवासियों को का धर्मांतरण करवा रहे हैं, सरकारी जमीन पर अवैध चर्च का निर्माण कर रहे हैं, जबकि शासन के अनुसार, सरकारी रिकॉर्ड के अनुसार जिले में धर्मांतरण नहीं हो रहा है, लेकिन जमीन पर ऐसे प्रयास लगातार हो रहे हैं जिसके विरुद्ध नाराज होकर आज ये संगठन सड़कों पर उतर आया। पहले झाबुआ के शिव मंदिर में सारे कार्यकर्ता इकट्ठे हुए और उसके बाद ये झाबुआ की सड़कों पर उतरे। झाबुआ की सड़कों से गुजरते हुए इनका काफिला झाबुआ के कलेक्ट्रेट परिसर पहुंचा और यहाँ काफी देर तक अधिकारियों के साथ इनका संवाद होता रहा, लेकिन जब बात नहीं बनी तो ये धरने पर बैठ गए। करीब दो घंटे तक झाबुआ के कलेक्ट्रेट में धरना चलता रहा। इस दौरान झाबुआ के समीप ही पंचकुई में कथित रूप से लगने वाले एक मेले का मुद्दा भी उठा और उसको उसको तत्काल रोकने की मांग की गई। अधिकारियों ने जब उसे तत्काल रोकने का आश्वासन दिया, उसके बाद ये धरना समाप्त हुआ। इस पूरे मामले में, इस पूरे धरने में जो जनजाति सुरक्षा मंच से जुड़े लोग हैं, उन्होंने क्या कहा वो सुनिए।
हमारा तो इरादा है सर्वनाश कर देंगे, यहाँ जितना भी अवैध निर्माण बना है उनको हटा देंगे। प्रशासन और सरकार से अपील है वो हटाए जो भी अवैध है। अगर नहीं हटाएंगे तो हम हटाएंगे, बिल्कुल विधिवत हटाएंगे, भारतीय संविधान के आर्टिकल के अनुसार हटाएंगे।
कल रविवार को प्रार्थना होने वाली है, उसको लेकर भी कोई चेतावनी दी है?
ये आदिवासी का क्षेत्र है, यहाँ आदिवासी रहता है, यहाँ ईसाई मिशनरी प्रार्थना किसका करवा रही है, क्यों करवा रही है, कहाँ पे करवा रही है, किसकी ज़मीन पे करवा रही है, किसने चर्च बनाया जहाँ पे ये लोग प्रार्थना कर रहे हैं, क्या उसकी अनुमति है, क्या फादरी ने खुद को यहाँ पे विधिवत धर्मांतरण किया है, नहीं किया है। सारी गैर कानूनी गतिविधियाँ हैं ईसाई मिशनरी की संस्थाओं की, और ये सब बंद करने के लिए, प्रतिबंध लगाने के लिए और संस्थाओं की अनुमतियाँ निरस्त करने के लिए हमने सारे विषय एक मतलब इसमें डाल के हमने ज्ञापन दिया है। और जो मिशनरी बाहर से, विदेश से जो लोग यहाँ पे आके जिस तरह से आदिवासियों के खिलाफ आरोप लगा रहे हैं झाबुआ के, तो उनको मैं बोलना चाहता हूँ कि अच्छा हुआ हमारा सामना नहीं हुआ। झाबुआ में कोई ईसाई मिशनरी का आदमी आता है और यहाँ आके आदिवासियों के बारे में अनाप शनाप कुछ भी बोल के जा रहा है। भाई तुम आए यहाँ पे स्कूल के लिए आए थे, अस्पताल के लिए आए थे, तो यहाँ आके हमारे समाज को ईसाई बनाया क्यों? बनाया तो विधिवत क्यों नहीं बनाया? तो इनकी अनुमतियाँ निरस्त की जाए हमारे क्षेत्र से। हमको इनके स्कूलों की ज़रूरत नहीं है, हमको इनके अस्पतालों की ज़रूरत नहीं है, और ये सारे इनके जितने भी अवैध धर्मांतरण के धंधे हैं ये सब बंद किए जाए।
अच्छा, इसके पहले भी आप कहीं बार
मेघनगर के पंचकुई में किस प्रकार का आयोजन हो रहा है?
पंचकुवी में ना तो प्रशासन की अनुमति है, ना ही उस चर्च की वैधानिक कोई ऐसी अनुमति है। आदिवासी का गांव है पंचकुवी, वहाँ सौ परसेंट आदिवासी लोग रहते थे, लेकिन आज की तारीख में वहाँ आसपास के गांवों में कम से कम कई गांवों में आदिवासी को ईसाई बना दिया गया है। अब जो कम से कम आठ दस पंद्रह गांव हैं आसपास के, वो हिंदू विहीन होने वाले हैं। वहाँ पे आ, हमारे जो देवी देवता हैं, हमारे जो हनुमान जी है, माता जी है, कालका माता है, सावन माता, उनको उन्होंने वहाँ समाज को गुमराह करने के लिए देवताओं को रिप्लेसमेंट कर दिया। ईसाई ने जो कार्यक्रम कर रहे हैं वहाँ पे हिंदू देवी देवताओं को हटा के वहाँ पे ईसाई सभ्यता के देवी देवताओं को वहाँ बिठा दिया गया है। ये ऐसा हमारी आस्था, सभ्यता, संस्कृति के साथ वहाँ पे खिलवाड़ चल रहा है। मेरा समाज है, मैं जो चाहूँ वो करूँगा मेरे गांव में। सेम टू सेम पूरे आदिवासियों को ये अधिकार है। तुमको बुलाया किसने यहाँ पे? क्यों आए यहाँ पे? पढ़ाने आए थे क्या इलाज करने, या घंटा घर बना रहे आके आदिवासी की जमीन पे? तो जो भी पादरी है जिसको आपत्ति है वो मिले मेरे से, उसी स्टाइल में जवाब मिलेगा उसको।
तो बीते कुछ एक महीने के दौरान जिस प्रकार से तनातनी कथित ईसाई संगठनों और जनजाति सुरक्षा मंच के बीच में बढ़ रही है, ये सोशल मीडिया पर भी दिखाई दे रही है, तो अब जमीन पर भी दिखाई देने लगी है। ऐसे में प्रशासन भी हैरान है और प्रशासन को भी समझ में नहीं आ रहा है कि वो इस पूरे विवाद को कैसे निपटे। आने वाले दिनों में ये तल्खी और देखने को मिलेगी, ऐसी संभावनाएं जानकार बता रहे हैं। इस रिपोर्ट पर आपकी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।